कोर्बा लोकसवा सीट से भाजपा प्रत्याशी सरोजपांडे जी पीएम जिले के मरवाही विधान सभाश शेत्र के स्ट्रॉंग रूम का निरिक्षन करने पहुँची इस ट्रॉंग रूम में सुरक्षा व्यवस्था की तैयारियों को देकर वह संतुष्ट नजर आई और एक बार फिर दावा किया कि इस बार भी देश में पीएम मोदी के चार सव पार का नारा सफल होगा अपने जीत के प्रती पूरी तरह से आशवस नजर आई सरोजपांडे ने कहा कि देश में भाजपा के पक्ष में माहोल है नरेद मोदी को तीसरी बात रधान मंत्री बनाने पूरे देश की जनता आशिरवाद दे रही है छे चरन के चुनाव हो चुके हैं एक चरन का चुनाव अभी बाकी है आखरी चरन में भी भाजपा के पक्ष में बढ़ चड़ कर वोट पड़ेंगे भाजपा चार सव पार का लक्ष आसानी से हासिल कर लेगी इसमें कोरवा लोगसभाज सीट का नाम भी होगा भार्पा प्रत्याशी सरोज पांडे ने ये भी कहा कि स्ट्रॉंग रूम की विवस्था देखने आई थी सिसी टीवी लगे हुए हैं संतोष जनक है कोई आपत्ती की बात नहीं है और चार सो पार में कोरबा लोकसभा का नाम भी होगा मुझे कहीं नहीं दिखता यहां के चुनाओ के बाद में में देश के बाकी जग छेतरों में भी चुनाओ प्रचार के लिए गई थी मुझे कहीं पर भी एक लाख रूपय का कोई असर नहीं दिखता 36 गर में भी नहीं दिखाई देता है हम यहां पर 11 की 11 सीटे जीतेंगे और देश में हमारे प्रधान मंत्री जी ने जो 400 पार का लक्ष रखा है हम उसमें विजई होंगे और 400 पार होगा यहीं बताते हैं कि साथ रहने वाले नहीं हैं किसी के डर से समीकत्रित हुए अब अपने अपने रास्ते जाने वाले हैं